जय जिनेन्द्र बंधुओं, अभिनंदन है आप सभी का आप ही के अपने कार्यक्रम जिसका नाम है समस्याएं आपकी समाधान हमारा। जी हाँ, वो समस्या जो कोई भी ठीक नहीं कर पाया, जिसका समाधान आपको नहीं मिल पाया है, लगातार आपके phone calls, mails, WhatsApp messages से पता लग रहा है कि उन तमाम समस्याओं का समाधान आपको मिला है गुरुजी के माध्यम से। तो देर किस बात की है, सबसे पहले कार्यक्रम में अभिनंदन करना चाहेंगे गुरुजी का। जय जिनेन्द्र गुरुजी, स्वागत है एक बार फिर से।
जय जिनेन्द्र, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी गुरुजी, आज हम उस टॉपिक पे चर्चा करेंगे। अपने दर्शकों के लिए भी मैं बताना चाहूंगी, जो दर्शक नए जुड़े हैं हमसे, उनके लिए, उनकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगी कि लगभग 500 दिनों से, जी हाँ, 500 दिनों से गुरुजी द्वारा जूम के माध्यम से भक्तांबर स्त्रोत पाठ का आप सभी के समक्ष दिखाया जा रहा है। लोग बहुत जुड़ रहे हैं उनसे, और जो भी समस्याएं आ रही हैं, कैसे भक्तांबर मंत्र के माध्यम से उसको ठीक किया जा रहा है, वो आपको मिल रहा है। और साथ ही साथ ये भी आपको जानकारी देना चाहूंगी कि कैसे लोग दिन प्रतिदिन न सिर्फ जूम के माध्यम से बल्कि पर्सनली भी गुरुजी से जुड़ रहे हैं। तो उसके लिए thank you so much Guruji.
जी
आ, आज वहीं से शुरू करते हैं कि कैसा चल रहा है एक्सपीरियंस गुरुजी, जो जूम के माध्यम से, भक्तांबर के माध्यम से लोगों को आप ठीक कर रहे हैं।
जी जी हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बहुत बढ़िया प्रश्न छेड़ा।
जी।
जब ये पहली लहर कोरोना की आई तो उस समय कुछ समझ में नहीं आ रहा था।
जी। बिल्कुल।
मंदिर बंद हो गए, बाजार बंद हो गए, दुकानें बंद हो गई, रास्ते बंद हो गए, यहाँ तक कि पड़ोसी का दरवाजा भी बंद हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब उस समय सारे दरवाजे बंद हो गए तब मुझे लगा कि कुछ करना चाहिए, क्योंकि वो दौर कुछ हटके था, कुछ समझ में नहीं आ रहा था।
हम्म हम्म।
इसी दौरान हमारे एक मित्र ने कहा एक जूम ऐप होता है, उसके माध्यम से लोगों को जोड़ के हम ऐसा प्रोग्राम कर सकते हैं। मेरे लिए नया अनुभव था, मैंने शुरू किया और विश्वास नहीं करेंगे पहले दिन सिर्फ चार लोग मेरे जूम पर जुड़े।
हम्म। हम्म।
और जब मैं चूंकि हजारों लोगों के बीच में कार्यक्रम करने वाला, और जहां चार लोग हों तो लगा कि अब ये कार्यक्रम मेरा सक्सेस नहीं होगा। लोग उन्होंने कहा भैया पहला दिन आप चिंता मत करो, शांति के साथ करते रहो, और लगातार करते रहे। उसके बाद सैकड़ों नहीं हजारों की तादाद में लोग उससे जुड़ते रहे और जुड़ते गए और बढ़ते गया, हम चलते गए, कारवां बढ़ता गया।
हम्म।
भक्तांबर जी का स्तोत्र दिया। भक्तांबर स्तोत्र इसलिए लिया क्योंकि इस समय कोरोना काल था। पैंतीसवां काव्य जो प्राकृतिक आपदाओं से बचाता है, पैंतालीसवां काव्य जो लोगों की रोग बीमारियों को दूर करता है। उन दो काव्यों से हमने प्रारंभ किया। और जान के आपको आश्चर्य होगा मैडम कि यूट्यूब पर गुरुजी चैनल है, उस पर आप देखिए जाकर के, हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, उस पर जाकर देखें, ऐसे ऐसे लोग आए, ऐसी ऐसी समस्या लेकर आए, जिनकी समस्या सुनने मात्र से ऐसा लगता था कि मानो पहाड़ टूट गया हो हमारे ऊपर, तो उनके ऊपर क्या हो रहा होगा, कैसे बीत रहा होगा उनके ऊपर। उनकी जब समस्याएं पांच दिन, सात दिन, आठ दिन, ग्यारह दिन से ज्यादा समय नहीं लगा, वो समस्याएं ठीक हो गई। तो निश्चित तौर पर भक्तामर जी का अतिशय था, आदिश्वर आदिनाथ भगवान की अनुपम <clears throat> आशीर्वाद था उस पर। फिर उस कार्यक्रम को चलते चलते आज लगभग पाँच सौ दिन से अधिक समय हो गया है। अभी पिछले दिनों सितंबर माह में, सितंबर माह में तो अक्टूबर का समय आ गया। पिछले टाइम हम लोग चौबीस और पच्चीस सितंबर को श्री महावीर जी की यात्रा की, चलो महावीर जी, वो सौ से अधिक लोग वहां पहुंचे और इतना आनंद पूर्वक हम लोगों ने पाँच सौवां दिन मनाया जो लोगों के लिए स्मरणीय हो सकता था, वो विषय रहा।
हम्म।
वो आपके पारस चैनल के माध्यम से चूंकि उसकी रिकॉर्डिंग भी आई थी, लोगों ने देखा होगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो मैं यही कहना चाहता हूं लोगों से, बिल्कुल साहस न खोएं। जब विपरीत समय आ जाता है, जब चारों तरफ से दरवाजे बंद दिखाई देते हैं, जब सब कुछ ब्लॉक हो जाता है, तब जिनेंद्र प्रभु का भगवान का दरबार उस समय जरूर पट बंद हो, लेकिन हृदय के पट खोल लीजिए और भगवान आपके साथ सदैव खड़ा हुआ है।
जी बिल्कुल, जैसा आपने बताया निश्चित ही लोग बहुत जुड़े हैं आपसे।
जी
ये बताती हैं हमारे पास आई हुई फ़ोन कॉल्स जो लगातार दर्शक कर रहे हैं, हमारे कार्यक्रम में भी लगातार बजते रहते हैं फ़ोन्स कि गुरुजी से बात कर रहे हैं, लेकिन टाइम नहीं हो पाता है। लेकिन आज हम उन दर्शकों के यहाँ पर मैं मेल लेना चाहूँगी गुरुजी, जो बहुत टाइम से भक्तामर स्रोत के माध्यम से जो आपसे जुड़े हुए हैं, ऑनलाइन जूम चैनल के माध्यम से जो आप लगातार लोगों की समस्या का समाधान कर रहे हैं, उनमें से कुछ प्रश्न मैंने चुने हैं, तो मैं चाहूँगी कि आप उन्हें बताएं। एंड बाकी जो व्यूअर्स हैं हमारे चैनल देख रहे हैं वो भी कहीं ना कहीं रिलेट कर पाएंगे इस चीज़ को, तो आप लोग भी ध्यान से सुनिएगा और जो भी यहाँ पर गुरुजी आपको बताएंगे I am sure आप लोग भी उन्हें फॉलो करेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न मैं यहाँ पर लेना चाहूँगी राकेश जैन जी का है, पुणे से ये लिखते हैं, कहते हैं गुरुजी जय जिनेंद्र, आ, मुझे बहुत हर्ष है कि मैं पिछले दो सौ दिनों से जूम के माध्यम से आपसे जुड़ा हुआ हूँ और जो भक्तामर स्रोत वहाँ पर चलते हैं उसके माध्यम से मेरी बहुत सारी समस्या का समाधान हो चुका है, तो उसके लिए thank you कहना चाहूँगी।
जी जी
Thank you so much Rakesh ji. आ, ये आगे बोल रहे हैं कि गुरुजी मैं व्यापार करने जा रहा हूँ, तो मुझे कोई ऐसा उपाय बताइए जिससे मुझे लाभ मिले।
बहुत बढ़िया राकेश जी, सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद। जय जिनेंद्र। आपके व्यापार दिन दूना रात चौगुनी चौमुखी उन्नति करे, मैं तो जिनेंद्र प्रभु से कामना करूंगा। मेरे से जुड़ा हुआ ही क्या, हर व्यक्ति सुखी रहे, संपन्न रहे, ऐसी भगवान जिनेंद्र प्रभु से मंगल कामना मेरी है। दूसरी बात, आपने कहा कि आप नया व्यापार करने जा रहे हैं, एक काम करना, शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी से व्यापार को प्रारंभ करना।
शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी से जब आप व्यापार को प्रारंभ करेंगे तो उस दिन आप एकादशी से भी कर सकते हैं, चाहे तो। शुक्ल पक्ष की एकादशी से व्यापार चालू करें, शुक्ल पक्ष की द्वादशी तक बहुत बढ़िया व्यापार करें, और उसके बाद त्रयोदशी को काव्य नंबर 36 की तेरह माला, लाल वस्त्र, लाल माला, लाल आसन और लाल ही आपके कलर के पूरा वहां का आभा मंडल हो। ऑफिस में बैठकर, दुकान में बैठकर के आप अर्धरात्रि में करें। दूसरा नेक्स्ट डे चौदस रहेगी, उस दिन चौदह माला रिद्धि मंत्र की, चौदह माला सिद्धि मंत्र की और चौदह बार उस काव्य को पढ़ें। इसके बाद आता ही अगला नेक्स्ट आता है पूर्णिमा। पूर्णिमा के दिन पंद्रह मालाएं करें। ऐसा अगर आपने तीन दिन तक व्यापार में किया और आपको क्या करना, पीलो पीला सरसों जो बाजार में आता है, पीला सरसों एक कटोरी में रख लें, उसको मंत्रित कर लें उसी समय। जो मंत्रित उसको लगातार पंद्रह दिन तक रोज अपने व्यापार के स्थान पर छिड़किए। मैं विश्वास के साथ कहता हूं, मैं दावे के साथ कहता हूं कि आपका व्यापार दिन दूना रात चौगुना बढ़ेगा, उन्नति करेगा। बस व्यवहार में मधुरता रखना। और दूसरी बात, सदैव एक सूत्र को याद रखना कि जो आपका ग्राहक है वह ग्राहक भगवान के रूप में होता है, उसे भगवान की तरह माने, उसका सम्मान करें, उसे चीट ना करें, तो निश्चित तौर पर आपका व्यापार बहुत उन्नति को बढ़े लेगा। ऐसी मेरी मंगल शुभकामना राकेश जी आपके साथ है।
जी बिल्कुल। और गुरुजी, ऐसा कोई एक मंत्र, मूल मंत्र मैं जानना चाहूंगी जिससे व्यापार, जो लोग व्यापार करते हैं किसी भी प्रकार का व्यापार, तो उन सभी के लिए कारगर साबित हो।
देखिए, एक लाल कलर का कपड़ा लें, लाल कलर के कपड़े पर पीले कलर से श्रीम श्रीम श्री, उसके ऊपर मस्ते बिंदी, तो होता श्रीम, ऐसा लिख करके अपने व्यापार स्थान में जरूर टांग लें।
हम्म हम्म
लाल कपड़े पर लिखना है और उस पर श्रीम लिखना है, सफेद कपड़े से कलर से या पीले कलर से, दोनों में से कोई भी एक कलर का उपयोग कर सकते हैं। और श्रीम लिखने के बाद दो डंडी, एक ऐसा डंडा एक ऐसा डंडा इस तरफ, दो डंडे इस दोनों तरफ, मतलब श्रीम बीच में दोनों तरफ दो डंडे ऐसे खींच दें और वह कपड़ा आप अपने व्यापार स्थान में लगाइए तो निश्चित तौर पर व्यापार से संबंधित लाभ होगा और वह व्यापार स्थान आकर्षण का केंद्र बनता है। तो जो वहां से ग्राहक निकलता है वह आकर्षित होकर आपके व्यापार में, दुकान में जाएगा और आपके दुकान से परचेसिंग करके आपके व्यापार में वृद्धि कराएगा।
जी बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं। प्रीतम जी लखनऊ से हैं।
ये कहते हैं कि सर मेरा बहुत सारा पैसा मार्केट में फंसा हुआ है, बहुत कोशिश कर रहा हूँ, बहुत समय से कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन पैसा नहीं मिलता है। ऐसा लग रहा है कि मैं अपने पैसे के लिए भीख मांग रहा हूँ, तो क्या कर सकता हूँ?
बहुत बढ़िया बात। सच में कहा जाता है ना, जब कोई पैसा लेने आता है तो गाय के समान बनकर आता है, जब हम पैसा उसके पास लेने जाओ तो वह शेर के समान बन जाता है। अपना पैसा मांगना ही अपने आप में बहुत बड़ा दुस्साहस का काम है। देखिए प्रीतम जी, निश्चिंत रहे, बिल्कुल सौ प्रतिशत निश्चिंत हो जाएं। आपके जितने लोगों से आपको पैसा लेना है, लगभग दो लोग, चार लोग, छह लोग, दस लोग, बारह लोग, उन सबके नाम एक सफेद प्लेन कार्ड शीट पर लिखें और कार्ड शीट पर, सफेद कार्ड शीट पर लिखें, नाम लिखना लाल कलर से। सफेद कार्ड शीट पर उन लोगों के नाम लिखें, लाल कलर से लिखें और उसको सामने रख लें। आप अपना मुंह उत्तर दिशा की ओर कर लें। पीले कलर की माला, पीले कलर के वस्त्र और पीले कलर का ही आसन, एक मंगल कलश विराजमान करें, अखंड ज्योत प्रज्वलित कर लें और उत्तर दिशा की ओर मुख करके तेरह नंबर काव्य की आपको मात्र तेरह दिन तक आराधना करनी है। और आराधना करते समय एक माला जैसी हो वो पूरे लोगों के नाम लें और महसूस करें, बोलें कि उन उनसे पैसा मुझे प्राप्त हो रहा है, उनसे पैसा हमें प्राप्त हो रहा है। इस प्रकार से तेरह दिन तक यह प्रयोग करें। फिर चौदहवें दिन आप उस उन व्यक्तियों को क्रमशः फोन लगाएं। विश्वास मान के चलिएगा, रिजल्ट पॉजिटिव आएगा, हंड्रेड परसेंट नहीं आएगा, पहली दस परसेंट आएगा, फिर पंद्रह परसेंट होगा, फिर बीस होगा। इस प्रकार से बढ़ते हुए सभी लोगों से आपको निश्चित तौर पर जो फंसा हुआ आपका पैसा वह वापस प्राप्त होगा और आपके जीवन में सुख शांति समृद्धि आएगी।
जी बिल्कुल गुरुजी, मैंने अक्सर सुना है कि लोग कहते हैं कि इस दिन रात्रि में या किसी पर्टिकुलर समय में उधार नहीं दिया जाता है और इस दिन इस समय कभी पैसा वापस नहीं लिया जाता, तो क्या यह सही है?
<laughs> जी बिल्कुल सच्चाई है।
तो वो कौन से दिन होते हैं और कौन सा समय होता है?
जैसे जनरली मंगलवार के दिन अगर आपने पैसा किसी को उधार दिया तो उसको चंद, उसमें चंदा पट्टे में लिख लेना कि पैसा वापस नहीं आएगा।
हम्म।
मंगलवार को क्या करना, आज के बाद पैसा किसी को मत देना उधार, मंगलवार को ले आना। <laughs> लेकिन दूसरा शनिवार का दिन होता है, शनिवार के दिन भी अपन को विशेष करके किसी को उधार नहीं देना चाहिए। और धनतेरस का दिन होता है और दीपावली का दिन होता है, उसके पहले छोटी दीपावली का दिन होता है।
हम्म।
इन तीन दिन तो किसी भी कीमत पर आपको उधार देना नहीं। अगर उधार देंगे तो वो वापस आएगा ही नहीं।
ये सारे कारण होते हैं। ये ज्योतिष के कारण, ज्योतिषों में इन सबका एक अलग अलग विवरण है।
तो यानी हम आने वाले समय में उम्मीद कर सकते हैं, इस पे हम डिस्कशन करेंगे कि क्यों ऐसा, कौन से ग्रह कारक होते हैं, किस लिए हम मना करते हैं।
जी जरूर जरूर जी।
तो डेफिनेटली आप हमारे साथ लगातार बने रहिएगा, क्योंकि ये कार्यक्रम ऐसा है कि सिर्फ हम एक चीज़ पे बात नहीं करते। अगर हम तंत्र मंत्र की क्रियाओं पे बात करते हैं तो उसका आपको साइंटिफिक रीजन भी देते हैं, और भूत प्रेत की अगर बात करते हैं तो डरावने के लिए नहीं, डराने के लिए नहीं करते। क्या रीजन है इन सब चीज़ों के पीछे, क्या सच है, क्या गलत है, क्या मिथ्या है, क्या सत्य है, तमाम बातों पे विस्तार से आपको जानकारी देते हैं। इसी का यही एक कारण है शायद आप में से बहुत सारे लोग शुरुआत से ही गुरुजी से जुड़े हुए हैं। अगला प्रश्न लेंगे गुरुजी। आ, रमेश जी हैं, रमेश जी हैं, ये दिल्ली से लिखते हैं, कहते हैं कि गुरुजी मैं लगभग जब से भक्तामर स्त्रोत शुरू किया आपने जूम ऐप के माध्यम से, मैं तब से आपसे जुड़ा हुआ हूँ। आ, ये कहते हैं गुरुजी मेरे परिवार में सब कुछ कुशल मंगल चल रहा था, लेकिन कुछ समय हुआ पता लगा कि घर में दो लोगों को, मेरे भाई को और मेरी माता को कैंसर हो गया है। समझ नहीं आ रहा कुछ भी कि कैसे अचानक से ये चीजें हो गई हैं।
पारस भैया सादर जय जन, निश्चित तौर पर ये दुख का क्षण है आपका, विपरीत समय है, परीक्षा का समय है, लेकिन परीक्षा में वही व्यक्ति उत्तीर्ण होता है जो साहस और विश्वास रखता है। आपको साहस और विश्वास रखना है, आपको अपने साहस और विश्वास को खोना नहीं है। और माताजी और आपके भैया को जो कैंसर हुआ है उनकी पत्री जरूर भेजें, पहला काम। दूसरी बात, उनके लिए भक्तामर जी का एक उपाय मैं आपको बिल्कुल सरल, सुगम और बहुत अच्छा बता रहा हूं। दोनों जब लेटे हुए हों जिस कमरे में, उस कमरे में आप जाएं। अगर वो बैठ सकते हैं तो अच्छी बात, नहीं बैठ सकते तो कोई बात नहीं। काव्य नंबर 45 भक्तामर का, उद्भूत भीषण जलोदर भार भोगना वाला काव्य को लें और उस काव्य को 45 दिन तक अनवरत रूप से आप इसकी साधना करें। इसमें करना क्या है, पीले वस्त्रों को पहनना है, पीली माला हो, पीला आसन हो, पूर्व दिशा की ओर आपका मुख हो। दशांग धूप की आपको अनवरत रूप से आहुति करना है। अगर ऐसा आपने 45 दिन तक किया, इसमें एक प्रयोग और अच्छे रिजल्ट के लिए कर सकते हैं, एक चांदी के गिलास में पानी भर के रख लें और जो लौंग होती है, फूल वाली लौंग, उस लौंग को लें और एक बार आप रिद्धि मंत्र को पढ़ें और आप उस लौंग 45वें नंबर का आपका रिद्धि मंत्र और उस पानी में छोड़ दें। फिर दूसरी बार पढ़ें, दूसरी बार छोड़ दें, ऐसा एक, ऐसा 108 बार करें। 108 बार करने के बाद 45वें काव्य को लगातार 45 बार पढ़ें।
पैंतालीस बार पढ़ने के बाद उस पानी को छान लें, लौंग अलग कर लें और वह पानी दोनों भैया को और माता जी को तो उनको पिलाएं, दोनों को पिलाइए।
माता जी।
और पिलाने के बाद में फिर आप देखेंगे कि दिन प्रतिदिन, दिन प्रतिदिन रोजाना आप उनके सुधार में बहुत स्वास्थ्य में सुधार पाएंगे। और डॉक्टर भी इस बात को कहेगा कि जो दवाइयां हम कर रहे हैं वो बहुत अच्छा वर्क कर रही हैं। ये उस मंत्र के प्रभाव से होगा।
जी बिल्कुल। गुरुजी, आजकल देखा जा रहा है ये, क्योंकि अगर हम ये कह लें लेट विवाह या कोई भी मेडिकल इश्यूज की वजह से ऐसे बहुत सारे लोगों के साथ ये कंसीविंग में भी दिक्कत आ रही है, फिर बच्चा प्रॉपर स्टे करे उसमें भी दिक्कत आ रही है, तो उस स्थिति में कंसीविंग के टाइम में भी ये मंत्र कारगर साबित होते हैं?
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात आपने कही। अब यहाँ पर एक बात ध्यान रखना है। देखिए, पहले एक परंपरा थी, पहले क्या होता था, जनरली लगभग आपने देखा होगा कि लग, लगभग लड़की अठारह उन्नीस बीस साल की होती थी, उसकी शादी कर देते थे, और लड़का बीस इक्कीस बाईस साल का, तेईस साल का होता था, शादी कर देते थे। और शादी होते ही साथ बहुत जल्दी वो लोग संतान भी उत्पन्न, उत्पन्न कर, उत्पन्न कर लेते थे। कारण क्या है, आज की डेट में मैंने देखा बत्तीस बत्तीस साल, तैंतीस तैंतीस साल, पैंतीस पैंतीस साल के लड़का लड़कियां होंगे, शादी नहीं किए। अब वो मोनोपोज का समय आ गया है, अब वो मिसकैरेज हो रहा है, और भी दिक्कत आ रही। तो ऐसी दिक्कतें आने के पीछे एकमात्र कारण होता है कि आपका लेट से विलंब से विवाह होना। तो समय से विवाह करें, समय से संतान उत्पत्ति करें। और दूसरी बात इसमें सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण विषय है कि काव्य नंबर बीस कंसीव करने के लिए बहुत बेहतरीन काव्य होता है। कंसीव करने के लिए ये छब्बीसवां काव्य होता है, वो मिसकैरेज अगर हो रहा है तो उसको ना हो, और बीसवां काव्य हो रहा है कि कंसीव ही ना हो रहा हो तो उसके लिए बीसवां काव्य होता है, उसकी आराधना करें। लाल वस्त्रमाला, लाल वस्त्र, लाल माला और लाल आसन, दिशा पूर्व आप इसकी आराधना करें। निश्चित तौर पर बीसवें नंबर काव्य की आराधना से आपकी गारंटेड सौ परसेंट मान के चलिएगा कंसीव होगा, और कंसीव होने के साथ साथ में सारी जीवन सुख समृद्धि में होगा।
इसके अलावा अगर आपको लगता है कि आपके जीवन में बहुत सारे उथल-पुथल हो रहा है तो आप गुरुजी से परामर्श प्राप्त कर सकते हैं, आप इनसे मिल सकते हैं। कैसे मिलना है, कैसे संपर्क करेंगे, उसके लिए नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर आपको दिखाए जा रहे हैं। अभी कॉल कीजिए और कॉल के माध्यम से अपनी तमाम समस्याओं का समाधान पाइए। बिल्कुल इसी के साथ गुरुजी बहुत बहुत धन्यवाद। जय जिनेंद्र।
थैंक यू. जय जिनेन्द्र।